Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Future Group के लिए एक और ख़बर है। ये थोड़ा सा मैं आपको एक दो दिन डिले करके बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी समझने की पूरी गारंटी है, आप लोग समझ जाएंगे खबर क्या है। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मेक श्योर कि सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए, ताकि दोस्तों आपको किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। और दूसरी चीज़, अगर आपको Demat या trading account ओपन कराना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। दोस्तों, जैसा कि आपको मैंने बताया था कि Future Retail लिमिटेड की एसेट्स के ऊपर सबसे ज़्यादा अगर किसी का अधिकार है तो उसके बैंक्स का है, उसके लोन देने वाले क्रेडिटर्स का है। लेकिन इतना पता होने के बावजूद भी Future Group उन एसेट्स को अपने हाथ में कंट्रोल नहीं कर सका, जिसकी वजह से Reliance रिटेल वेंचर लिमिटेड ने उसके 945 कॉमर्शियल स्टोर्स को, फ्लैगशिप कॉमर्शियल स्टोर्स को छीन लिया। जबकि रूल के हिसाब से देखा जाए तो Future Group के इन एसेट्स को कोई भी थर्ड पार्टी टच भी नहीं कर सकती बिना किसी इजाज़त के इन लेंडर्स के, ये रूल कहता है। और इसी के चलते अमेज़ॉन ने यहाँ पे फॉरेंसिक ऑडिट की रिपोर्ट आरबीआई से you know दखल करने के लिए कहा है कि फॉरेंसिक ऑडिट कराया जाए। लेकिन चलिए, ये तो बात मैंने आपसे डिस्कस करा हुआ है। अब यहाँ पे एक खबर ये है, एक और लेंडर है जिसका नाम है IFCI। SBI ने अकाउंटेबिलिटी जो है Future Group के kishore Biyani से मांगी तो थी, लेकिन वो बात मैंने आपसे डिस्कस किया हुआ है, उसके ऊपर हम बात नहीं करेंगे। IFCI एक और लेंडर है और इसने कहा है सीधे सीधे, मैं आपको पूरी खबर दिखाता हूँ, आइए आइए मैं आपको लेके चलता हूँ फाइनेंशियल एक्सप्रेस की एक छोटी सी आर्टिकल के अंदर। IFCI, IFCI ने नोटिस जारी कर Future Group के ब्रांड स्टोर्स को, ब्रांड एसेट्स को बिल्कुल चेतावनी दी है कि आप छूने की भी हिम्मत मत करना, ठीक है, क्योंकि IFCI की तरफ से कहा गया कि सबसे ज़्यादा अगर किसी का अधिकार है तो लेंडर्स का है, और उन्हीं लेंडर्स में से ये भी आता है। और इन्होंने कुछ एसेट्स का नाम दिलाया, याद दिलाया कि इन एसेट्स को टच भी मत कर देना किसी ने। ये IFCI की तरफ से पहले ही चेतावनी दी जा रही है उस तरीके के बिहेवियर को, जिस तरीके के बिहेवियर को यूज़ करके Reliance रिटेल ने फ्यूचर के 945 स्टोर्स को छीन लिया, कब्जा कर लिया।
यहाँ आप देख सकते हैं Future Group के यहाँ पे एक इनकी जो प्रॉपर्टी है जो कि सिचुएटेड है, आप देख सकते हैं ये सिचुएटेड है दोस्तों बड़ौदा सेंट्रल, एक कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स है जो one lakh eighty thousand square feet में फैला हुआ है। इसका ये जो ओन किया जाता है जिस पार्टी के द्वारा, उसका नाम है स्क्रूपा मॉल मैनेजमेंट कंपनी। और स्क्रूपा मॉल मैनेजमेंट कंपनी जो है एक होली ओन सब्सिडरी है बंसी मॉल मैनेजमेंट कंपनी की, और बंसी मॉल मैनेजमेंट को ओन करता है Future Group, राइट। तो केयर रेटिंग्स, Future Group की तरफ से ये, sorry Bansi mall management company जो है ये Future Group की ही एक कंपनी है। ये केयर एज एजेंसी की तरफ से रिपोर्ट करा गया था जिसको यहाँ पे कवर किया गया है, वो मैंने दिमाग में बीच में आ गई थी बात। तो दोस्तों यहाँ पे IFCI ने सीधे सीधे एक्सक्लूसिवली नोटिस जारी करके कहा है कि ये इसके अलावा ये फोर ब्रांड्स और नाम लिया इन्होंने, ये देखिए John Miller, Clean Mate, Tasty Treat and More Punk. ये कुछ ऐसे चार ब्रांड्स का इन्होंने और नाम लिया जिनके ऊपर IFCI की तरफ से साफ-साफ नोटिस जारी करके कहा गया कि इनका चार्ज होल्डर IFCI ही है और बिना उसके कंसेंट के आप कुछ भी हिम्मत मत करिएगा, यानी कोई भी आप कदम मत उठाइएगा बिना IFCI के परमिशन के। ये IFCI को डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि Reliance रिटेल ने थोड़ा बहुत कमी को पूरा करने के लिए इधर उधर से फिर से कहीं हड़पना ना शुरू कर दे, क्योंकि ऐसे लोगों से लोगों को डर लगने लग रहा है आजकल, राइट। ये Reliance ने भी अपनी तरफ से देखा जाए तो बहुत ही गलत किया। एक रेपुटेशन है Reliance की और मुकेश अंबानी की, और एक रेपुटेशन को ये मिट्टी में मिलाने वाला काम कर रहे हैं एक तरीके से। दूसरे की चीज़ को कब्जा करना ही तो चोर करता है, ये तो गुंडा करता है, हैं? एक ऑनेस्ट पर्सन थोड़े कैसा है, करता है ऐसा। हम्म? एक जेन्युइन पर्सन, एक ऑनेस्ट पर्सन, एक एथिकल पर्सन ऐसी बात या इस तरीके का स्टेप नहीं लेता है। आ, ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और सरकारें और कोर्ट्स हमारे देश की ऐसे लोगों को जो है निशाने पर लें और आरबीआई की तरफ से फॉरेंसिक ऑडिट कराई जाए। और मुझे लगता है कि फॉरेंसिक ऑडिट में कुछ ना कुछ ये ज़रूर गलत पाए जाएंगे, क्योंकि गलत काम का ही गलत नतीजा होता है। गलत नतीजा निकला है इसका मतलब कि कोई ना कोई चीज़ पीछे गलत है और उसको ढूंढने की तलाश है। बस ईमानदारी की ज़रूरत है, पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। डेफिनेटली दूध का दूध पानी का पानी साफ़ हो जाएगा। और मुझे लगता है कि अमेज़ॉन छोड़ेगा नहीं इनको। बहरहाल दोस्तों ये बात जो है आपको मैंने बताने की कोशिश करी। और एक बात इन्होंने और बताई है जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि Future Group के कुछ सिंगापुर एक्सचेंज के ऊपर कुछ इनके यूएस डॉलर डिनोमिनेटेड नोट्स जो लिस्टेड थे उसको एस एन पी की तरफ से डाउनग्रेड करके सी सी की रेटिंग दी गई थी। इससे पहले सी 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 माइनस की रेटिंग थी, ये बात भी मैंने बताई थी। चलिए इसके ऊपर हम चर्चा नहीं करेंगे, बस इतना ही। आपको लगा ये कंटेंट अच्छा है तो आप इस वीडियो को लाइक करके अप्रिशिएट कर सकते हैं। And take care.